हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर। बहत्तर लाख से ज़्यादा पेंशन धारकों ने आखिरकार मनवा ही ली अपनी मांगे। मंत्रिमंडल मीटिंग के दौरान अड़े रहे पेंशन भोगी, जमकर काटा बवाल। सुप्रीम कोर्ट का दिया हवाला, पेंशन में बम्पर बढ़ोतरी को लेकर केंद्र सरकार ने दिल खोलकर कर दिया बड़ा ऐलान। हर साल पेंशन में पाँच फीसदी से पेंशनधारी मालामाल, कर्मचारी संगठन और पेंशन भोगी मंच के लगातार दबाव के चलते केंद्र सरकार का बड़ा ऐतिहासिक फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने कहा 18 माह एरियर कुछ समय के लिए फ्रीज किया जा सकता है, लेकिन रोका नहीं जा सकता, ब्याज सहित हो भुगतान। आखिरकार अठारहवां बकाया एरियर भुगतान को लेकर आ गई बड़ी खुशखबरी। आगामी लोकसभा चुनावों के मद्देनजर केंद्र सरकार ने कर्मचारी पेंशनरों का रखा खास ख्याल। महंगाई भत्ते के ताजा आंकड़ा आते ही DA/DR में बड़ा उछाल। सालों इंतजार के बाद फिटमेंट फैक्टर तीन दशमलव जीरो जीरो फीसदी करने की मांग पर फुल एंड फाइनल फैसला। न्यूनतम वेतन में आठ हजार रुपये की मासिक बढ़ोतरी से वेतन पेंशन में बड़ा उछाल। फैमिली पेंशन को लेकर आ गई बड़ी खबर, फिक्स मेडिकल अलाउंस पर जोरदार अपडेट। जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ में चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि कर्मचारियों, पेंशन भोगी और जवानों से संबंधित वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए जानते हैं खबरों को विस्तार से बिना किसी देरी के। पेंशन में आई बम्पर बढ़ोतरी को लेकर आई खबर से पहले एक और बड़ी खबर की बात कर लेते हैं। ड्यूटी के दौरान बलिदान होने वाले अग्निवीर के परिजनों को सामान्य सैनिकों की तरह पेंशन और अन्य सुविधाएं मिलनी चाहिए। संसदीय समिति ने ये सिफारिश की है। मौजूदा प्रावधानों के अनुसार ड्यूटी के दौरान बलिदान होने वाले अग्निवीर के परिजनों को अभी सामान्य सैनिकों की तरह सुविधाएं नहीं मिलती है। रक्षा विभाग की संसदीय समिति ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा कि परिजनों के दुख को ध्यान में रखते हुए समिति सिफारिश करती है कि ड्यूटी के दौरान बलिदान होने वाले अग्निवीर के परिजनों को भी वही फायदे सुविधाएं मिलनी चाहिए जो सामान्य सैनिकों के परिजनों को मिलते हैं। जून 2022 में सरकार ने सेना की तीन सेवाओं में अग्निपथ योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत युवाओं को सेनाओं में शॉर्ट टर्म के लिए शामिल किया जाता है। अग्निवीर योजना का मकसद सेना की तीनों अंगों में औसत उम्र को कम करना है। अग्निवीर योजना के तहत सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक के युवाओं को सेना में तीनों अंगों में सेवा करने का मौका मिलता है। अग्निवीर योजना के तहत भर्ती होने वाले पच्चीस प्रतिशत युवाओं को सेना में स्थायी कमीशन दिया जाता है। संसदीय समिति ने ड्यूटी के दौरान जान गंवाने वाले सैनिकों को मिलने वाले अनुग्रह राशि हर वर्ष में दस लाख रुपए बढ़ाने की सिफारिश की है। रक्षा मंत्रालय ने समिति को बताया कि अभी ड्यूटी के दौरान हादसे या आतंकी हिंसा या असामाजिक तत्वों के हमले में जान गंवाने वाले सैनिकों के परिजनों को पच्चीस लाख रुपए अनुग्रह राशि मिलती है। वहीं सीमा पर झड़प या आतंकियों से मुठभेड़ में या फिर समुद्री लुटेरों के साथ मुठभेड़ में जान गंवाने वाले सैनिकों को अभी पैंतीस लाख रुपए की अनुग्रह राशि मिलती है। वहीं युद्ध के दौरान दुश्मन के हमले में बलिदान होने वाले सैनिकों को पैंतालीस लाख रुपए की अनुग्रह राशि मिलती है। संसदीय समिति ने अपनी सिफारिश में कहा कि सरकार को अनुग्रह राशि हर वर्ग में दस दस लाख रुपए बढ़ाने पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। साथ ही इसकी न्यूनतम राशि पैंतीस लाख रुपए और अधिकतम राशि पचपन लाख रुपए होनी चाहिए। अगली बड़ी खबर की बात करते हैं। सरकार ने देश के पूर्व सैनिकों को बड़ा तोहफा दे दिया है। उनकी पेंशन भी रिवाइज करने का फैसला कर लिया है। यानी अब पूर्व सैनिकों की पेंशन में बढ़ोतरी होने जा रही है। इससे दो हज़ार छह से पहले रिटायर जवानों और अफसरों की पेंशन बढ़ जाएगी। ये वो पेंशनधारी हैं जो पांच वेतन आयोग में पैंसठ सौ से दस हजार पाँच सौ रुपये पे स्केल के तहत पेंशन पा रहे थे।
ये रिवीजन 1 जनवरी 2016 से माना जाएगा। केंद्रीय और राज्य कर्मचारियों के लिए सात वेतन आयोग भी इसी तारीख से लागू है। All India Audit and Accounts Association के assistant secretary general Harishankar Tiwari ने जी बिजनेस को बताया कि इससे उन पेंशनरों को ज़्यादा फायदा होगा जिनकी रिटायरमेंट के वक्त सैलरी सत्रह हजार रुपये से कम थी। केंद्र सरकार के पर्सनल डिपार्टमेंट ने जुलाई 2019 में ये आदेश जारी किया था। इसके बाद प्रयागराज स्थित principal controller of defence accounts इसे डिफेंस डिपार्टमेंट में लागू करने को कहा। इस रिवीजन में पेंशन के साथ परिवार पेंशन भी शामिल है। इसमें छियालीस रुपये की ग्रेड पे को कोरस्पॉन्डिंग ग्रेड पे माना गया है। यह संशोधन उन पेंशनरों के लिए है जो पाँच वेतन आयोग की सैलरी में रिटायर हुए हैं। कार्मिक विभाग ने संशोधित पेंशन का कोरस्पॉन्डेंस टेबल भी जारी कर दिया था। टेबल में बताया गया कि छठे वेतनमान में पेंशन और फैमिली पेंशन के लिए निर्धारित ग्रेड पे बयालीस रुपये थी। इसमें बढ़ोतरी की गई जो रिवाइज करके छियालीस ग्रेड पे किया गया। रिवाइज पेंशन भी दी गई है। प्रयागराज स्थित principal controller of defence account ने सेना के सभी विंग को निर्देश दिए हैं कि वो एक जनवरी 2016 से इस संशोधन को अपने यहाँ लागू करें। अगली खबर की बात करते हैं। सेना से रिटायर्ड लोगों के लिए अच्छी खबर है, उन्हें सरकार ने बड़ी पेंशन के तौर पर नए साल का तोहफा दिया है। देर शाम कैबिनेट के फैसले की जानकारी देते हुए सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वन रैंक वन पेंशन के तहत रक्षा कर्मियों, पारिवारिक पेंशनरों की पेंशन में अगले संशोधन को मंजूरी दे दी है। इसके कुछ देर बाद ही रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता ने ट्वीट कर बताया कि ओ आर ओ पी यानी वन रैंक वन पेंशन के तहत एक जुलाई दो हज़ार उन्नीस से सर्विस पेंशन में रैंक के अनुसार कितनी वृद्धि की गई है। प्रवक्ता ने एक टेबल भी शेयर किया है। इसमें सिपाही के रैंक से लेकर लेफ्टिनेंट जनरल रैंक तक पुरानी पेंशन के बाद 2019 में संशोधित पेंशन और उसके बाद 1 जुलाई 2021 से रिवाइज पेंशन के आंकड़े दिए गए हैं। इसमें बताया गया कि सिपाही को 1 जनवरी 2016 को सत्रह हजार छह सौ निन्यानवे रुपये पेंशन मिलती थी, जो 1 जुलाई 2019 को बढ़कर उन्नीस हजार सात सौ छब्बीस रुपये हो गई। अब ये 1 जुलाई 2021 से रिवाइज होकर बीस हजार तीन सौ चौरानवे रुपये हो गई है। इस प्रकार से 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2022 तक संभावित बकाया सत्ताईस हजार रुपये बनता है, जो एरियर के रूप में दिया जाएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रक्षा बलों के कर्मियों और परिवार पेंशन धारकों के लिए वन रैंक वन पेंशन के प्रावधानों में संशोधन के प्रस्ताव को शुक्रवार को मंजूरी दी। सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि इसका लाभ परिवार में पेंशन धारकों के साथ युद्ध में शहीद होने वाले जवानों की विधवाओं और दिव्यांग पेंशन धारकों को मिलेगा। उन्होंने बताया कि इसके कारण सरकारी कोष पर हर साल चौरासी सौ पचास करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। केंद्रीय कर्मचारियों को फरवरी महीने के अंत तक बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों को अभी छियालीस फीसदी की दर से महंगाई भत्ता मिल रहा है। इस बार उम्मीद है कि सरकार फिर महंगाई भत्ता बढ़ाकर चार फीसदी कर सकती है। अगर ऐसा होता है तो डीए बढ़कर पचास फीसदी हो जाएगा। महंगाई भत्ते में कितनी बढ़ोतरी होती है ये ए एस पी इंडेक्स के डाटा पर निर्भर करता है। कर्मचारी बजट के बाद से डीए बढ़ने की उम्मीद लगा रहे हैं। सरकार जल्दी इसकी घोषणा करेगी। अगर सरकार कर्मचारी को महंगाई भत्ता बढ़ाकर पचास फीसदी करती है तो कर्मचारियों की सैलरी और भत्तों में बड़ा इजाफा देखने को मिल सकता है। अभी केंद्रीय कर्मचारी को छियालीस फीसदी की दर से महंगाई भत्ता मिल रहा है। केंद्र सरकार कर्मचारी को महंगाई भत्ता साल में दो बार बढ़ाती है। अगर सरकार जनवरी में चार फीसदी बढ़ोतरी करती है तो महंगाई भत्ता छियालीस फीसदी से बढ़कर पचास फीसदी हो जाएगा।
अगर सरकार ऐसा फैसला करती है तो कर्मचारी के वेतन में न्यूनतम तौर पर सीधे नौ हज़ार रुपये की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। महंगाई भत्ते का नियम ये कि साल 2016 में जब सरकार ने सातवां वेतन आयोग लागू किया था तो उस वक्त महंगाई भत्ता शून्य कर दिया गया था। नियमों के मुताबिक जैसे ही महंगाई भत्ता पचास फीसदी तक पहुंच जाएगा उसे शून्य कर दिया जाएगा और पचास फीसदी के हिसाब से कर्मचारी को भत्ते के तौर पर जो पैसा मिलेगा वह बेसिक सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। अगर किसी कर्मचारी की बेसिक सैलरी आठ हज़ार रुपये है तो उसे पचास फीसदी DA के नौ हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन DA भी पचास फीसदी होने पर बेसिक वेतन में जुड़ जाएगा और फिर से महंगाई भत्ता जीरो कर दिया जाएगा। केंद्रीय कर्मचारी लगातार मांग करते आ रहे थे कि अठारह माह एरियर उनका हक है जो उन्हें हर हाल में मिलना चाहिए और उसका पैसा रोकना नहीं चाहिए। एरियर की डिमांड को लेकर कर्मचारी ने कोर्ट में भी अपील की थी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को यह कहकर विचार करने के लिए कहा था कि यह कर्मचारियों का हक है, इसे फ्रीज किया जा सकता है लेकिन रोका नहीं जा सकता। पेंशनर के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी, दुगनी हो जाएगी मिलने वाली पेंशन। देश भर के लाखों पेंशनर के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। दरअसल सरकारी कर्मचारियों की पेंशन में जल्दी ही इजाफा होने जा रहा है। सरकार पेंशन की लिमिट को बढ़ाने की तैयारी में है, जिसके बाद अब सरकारी कर्मचारी की पेंशन दुगनी हो जाएगी। फिलहाल इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। अगर सरकार ये फैसला कर लेती है तो फिर इसकी सैलरी चाहे जितनी भी हो, लेकिन इसकी पेंशन की कैलकुलेशन पंद्रह हज़ार रुपये पर ही की जाएगी। ईपीएफओ की इस वेतन सीमा को खत्म करने का मामला चल रहा है। इसके साथ ही ईपीएफओ में पेंशन कैलकुलेशन पिछली सैलरी यानी हाई सैलरी पाने वाले लोगों पर भी की जा सकती है। ईपीएफओ के इस फैसले के बाद कर्मचारियों को मिलने वाली पेंशन में बम्पर इजाफा हो जाएगा, जिसके बाद पेंशनर को ज़्यादा पेंशन का फायदा दिया जा सकेगा। केंद्र की मोदी सरकार ने महिला केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी राहत दी है। महिला सरकारी कर्मचारी अब अपने बच्चों को फैमिली पेंशन के लिए नॉमिनेट कर सकती हैं। पुराने नियम के तहत कोई भी महिला कर्मचारी पति को ही नॉमिनेट कर सकती थी। सरकारी कर्मचारी के निधन के बाद सबसे पहले फैमिली पेंशन स्पाउस को यानी पति या पत्नी को मिलता था, उसके बाद बच्चों को फैमिली पेंशन मिलने की बारी आती थी। कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय ने बताया कि सीसीएस रूल्स 2021 के नियम 50 के सब रूल 9 के मौजूदा प्रावधान के मुताबिक यदि किसी मृत सरकारी कर्मचारी पेंशन भोगी के पति पत्नी परिवार में है तो पहले पति या पत्नी को पारिवारिक पेंशन दी जाती थी। मृतक सरकारी कर्मचारी पेंशन भोगी के पति या पत्नी पारिवारिक पेंशन के लिए अपात्र होंगे।